Hello friends, Nayak engineers में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज का हमारा वीडियो का टॉपिक है how to calculate height using angle and distance. तो दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं हाइट निकालना। कब? जब हमारे पास एंगल दिया हो और डिस्टेंस दी हो तो हम हाइट को कैसे मेजर करेंगे, इस वीडियो में हम ये सीखने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहिए अंत तक, और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को भी ऑन कर दे, ताकि जब भी हमारा नया वीडियो अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर मैंने एक डायग्राम शो किया है। डायग्राम में मुझे मैंने बताया है कि एक वॉल है और इस वॉल की हम हाइट को कैसे मेजर करेंगे, ठीक है। अब मान लीजिए हमारे पास एंगल भी नहीं है तो हम एंगल को कैसे मेजर करते हैं, थेडोलाइट की सहायता से, ठीक है। हमें थेडोलाइट को कुछ दूरी पर सेट कर लेना है, उसके बबल सेट कर लेना है और उसके बाद हमें थेडोलाइट के सेंटर से वाल तक की हाइट को, डिस्टेंस को मेजर कर लेना है, जो कि हमें थेडोलाइट से भी पता चल जाती है। मान लीजिए वो डिस्टेंस 50 मीटर है, ठीक है। अब हमें ये देखना है कि हमारी थेडोलाइट की हाइट कितनी है, ठीक है। मतलब यहाँ से यहाँ तक की जो हाइट है उसको भी हमें मेजर कर लेना है। हम चाहे तो मेजरमेंट टेप की सहायता से भी उसको आसानी से मेजर कर सकते हैं, क्योंकि ये हाइट बहुत ही कम है, 1.5 मीटर है। हमारा थेडोलाइट ज़्यादा बड़ा नहीं होता है, उसकी हाइट इतनी ज़्यादा नहीं होती है कि हमें उसको मेजर करने में कोई प्रॉब्लम हो। तो हमने वो मेजर कर ली है, एच हमारा आ गया है, इसको हमने नाम दिया एच, वो है 1.5 मीटर, ओके। अब हमें यहाँ से लेके यहाँ तक की हाइट को मेजर करना है, जिससे कि हमने नाम दिया है एच वन, ठीक है, जो कि अभी हमारा अननाउन है। और अब हमने क्या किया, थेडोलाइट की सहायता से हम इसका वर्टिकल एंगल आसानी से मेजर कर सकते हैं। तो वो एंगल क्या कहलाता है, एंगल ऑफ एलिवेशन कहलाता है, ठीक है। ये वर्टिकल एंगल हमारा आया है 35 डिग्री, मतलब 35 डिग्री हाइट पर हमारे पास ये एक ट्रायंगल बन गया है। तो यहाँ का जो एंगल रहेगा वो रहेगा हमारा 90 का एंगल बनेगा, ठीक है दोस्तों। तो अब हमें क्या करना है, इसकी टोटल हाइट निकालना है। तो टोटल हाइट ऑफ वॉल, ठीक है, इस वॉल की टोटल हाइट कितनी हो जाएगी, H plus H one, H plus H one, ठीक है। एच हमारे पास है कितना है, 1.5 मीटर, और एच वन अभी अननाउन है, जो कि मैंने पूरा कैलकुलेट कर रखा है, 35.01 आएगा। ये thirty five point, thirty five point zero one कहाँ से आया मैं आपको पूरा बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से मैंने पहले ही पूरा कैलकुलेशन कर रखा है ताकि हमारा वीडियो बड़ा ना हो, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले हमको ये चीज़ आना चाहिए कि साइन थीटा, कोस थीटा और टेन थीटा, ये इनको हमें मतलब इनका जो फार्मूला बनता है ये हमें याद होना चाहिए। जैसे कि साइन थीटा होता है perpendicular divided by hypotenuse, okay, cos theta होता है बेस डिवाइडेड बाय हाइपोटेनियस, और टेन थीटा होता है परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय बेस होता है, ठीक है। इसके मैंने हिंदी में नाम लिखे हैं समझाने के लिए।
ये वाले जो नाम है आपको हिंदी में नाम अच्छी तरह से याद रह जाएंगे इसकी सहायता से। किसकी? लाल बट्टे कक्का। मैंने पहले भी एक वीडियो में बताया था कि लाल बट्टे कक्का, ओके, जो लाल बट्टे कक्का होता है इसी से हमारे साइन कोस टेन के जो हमें फार्मूले हैं वो हमें याद रह जाते हैं, ठीक है। जो एल बटे के, ठीक है, एल बटे के को मैंने नाम दिया है लंब बटे कर्ण, ओके, एल से लंब, के से कर्ण, ये हमारा साइन थीटा होता है, ठीक है। ये साइन थीटा, ये कोस थीटा और ये टेन थीटा होता है। कोस थीटा कितना हमारा आधार बटे कर्ण दिया है, मतलब ए से आधार, के से कर्ण। ऐसे ही टेन थीटा, एल से लंब, ए से आधार, तो लंब बटे आधार होता है हमारा टेन थीटा, ठीक है। ये मैंने याद करने याद रखने के लिए बताया हुआ है, ये हमारी एक ट्रिक है, ओके। तो अब, अब हमें क्या निकालना है, हमने इस हमने इसमें यूज़ किया है टेन थीटा का, वो हमारा कितना है perpendicular divided by base, okay. तो लेकिन आपको मैं एक चीज़ बता दूं कि ये हाइपोटेनियस, परपेंडिकुलर और बेस हमें ये भी पता होना चाहिए कि ये कहाँ कहाँ होते हैं, ओके। ये हमारा एक ट्रायंगल बना है, ठीक है। ट्रायंगल में हमेशा याद रखें कि एक तो हमारा 90 डिग्री का बनता है और 90 डिग्री के सामने वाली जो लेंथ होती है वो होती है हमारी हाइपोटेनियस, जो कि सबसे बड़ी लेंथ होती है, ठीक है। और उसके बाद हमारे पास एक बेस रहता है और एक, एक परपेंडिकुलर होता है, जिसमें कि हमेशा हमारा कन्फ्यूजन बना होता है। तो इस कन्फ्यूजन को मैं आपको दूर कर देता हूँ। जहाँ पे हमारा एंगल दिया हो, ठीक है, यहाँ का हमारे पास एंगल दिया है 35 का, तो उसके जस्ट सामने वाला जो लेंथ रहेगा वो हमारा परपेंडिकुलर होता है, ठीक है दोस्तों। ये चीज़ आप हमेशा ध्यान रखना, ओके। तो हमारा फार्मूला क्या बनेगा, टेन थीटा, क्योंकि टेन थीटा हम क्यों ले रहे हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। नहीं तो हम कोस थीटा भी ले सकते थे, साइन थीटा भी ले सकते थे, लेकिन हमें निकालना है यहाँ पे परपेंडिकुलर हाइट को, ओके, क्योंकि हमें निकालना कौन सा है, ये वाली हाइट निकालनी है, ठीक है। मैंने इसी के इसी के जैसे ना सेम इसके जैसे मैंने एक ट्रायंगल बनाया, ओके। अब हमें ये वाली हाइट निकालनी है एच वन, ठीक है, जो कि हमारी कितनी है, एच वन है। टेन थीटा में हमारा आता है परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय बेस होता है, मतलब perpendicular divided by base theta भी हमारे पास अवेलेबल है, मतलब हमारे पास दो चीज़ अवेलेबल है, तो हम परपेंडिकुलर हाइट जो कि हमें चाहिए इसकी हम हाइट आराम से निकाल सकते हैं, इसीलिए हम टेन थीटा का यूज़ कर रहे हैं, ओके। तो हमने यहाँ पे टेन थीटा रखा है, टेन थीटा हमारे पास है, थीटा का मान 35 डिग्री है, परपेंडिकुलर हमारी एच वन है जो कि हमें निकालना है, और बेस हमारा 50 मीटर है, 50 मीटर है, ओके। तो अब हम क्या कर लेते हैं, हमें एज निकालना है, तो एज को हमने एक साइड किया, बाकी आप कैलकुलेशन, कैलकुलेशन तो आप अच्छी तरह से जानते ही हो, okay. Tan theta into fifty हो जाएगा, टेन थीटा, ओ सॉरी टेन थीटा की हमने टेन थर्टी फाइव डिग्री है, ओके। तो टेन थर्टी फाइव हमारा हो जाता है point seven zero zero into fifty, okay. तो एच वन हमारा निकल आएगा thirty five point zero one metre, ठीक है। हमने एच वन का मान निकाल लिया, वो कितना आया thirty five point zero one metre, okay. अब हम क्या करते हैं, टोटल हाइट में इसका मान रख देते हैं। तो एच वन का मान हमारा आ गया है thirty five point zero one metre है। तो हम यहाँ पर सीधा मान रख दिए हैं टोटल हाइट में H plus H one one point five plus thirty five point zero one, तो हमारा आ गया thirty six point five one metre. तो दोस्तों ऐसे ही हमने वाल की हाइट तो निकाल ली है। तो हम चाहे तो बड़े से बड़ी वाल हो, कोई हॉस्पिटल हो, चाहे बिल्डिंग हो, चाहे कुतुब मीनार क्यों नहीं हो या एफिल टावर क्यों नहीं हो, उन, उनकी भी हाइट को आसानी से मेजर कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दे और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Thank you.